सर हम लोग नोईडा में रहते हैं मैं और मेरे हस्पेंट अभी होली में हम लोग भिहार आये हुए थे सर होली बनाने के लिए पूरी फामली का गेट टूगेदर था 9 अपरेल को मेरे हस्पेंट की तव्यक्त खराब हुई फीवर हुआ उनको काफी थे हमने कोरोना का दो तीन तीन बार टेस्ट करवाया नेगेटिव आया आटी पीसी आर के लिए दिया तो वहां पे भागलपूर में सर भागलपूर में थे हम लोग वहां पे एक दिन दो दिन वेट करते करते दस दिन तक रिपोर्ट नहीं आया फिर हमने नोईडा के एक डॉक्टर है उनसे कंसल्ट किया वीडियो कंसल्टेशन से उन्होंने बोला कि सिटी चेस्ट करवाना है हम लोग भागलपूर गये और सिटी चेस्ट करवाए तो उसमें उनका इंफेक्शन आया फिर हम लोग नेक्स डेग लोकल हॉस्पिटल है भागलपूर में लोकल हॉस्पिटल लेके आये वहाँ पर आड्मिट कर आये हमने आई सीओ में मेरी मदर की भी तव्यत खराब थी मेरी मम्मी और मेरी हस्बेन दोनों एक साथ अड्मिट हुए उहां पर इतनी लापरवाही हुई उनके साथ इतनी लापरवाही हुई डॉक्टर्स आते थे बस विजिट के लिए दस मिनट देखके गए उसके अलावा जितने भी उहां पर नर्स थे सारे के सारे जलात थे सर कोई दवाई तक नहीं देना चाहता था पेसें मेरी मदर का चुड बेटर कंडिशन में थ पिलाती थी तो यह लोग हला करते थे कि क्यों जा रहे हो अंदर फिर भी मैं जाके उनको पानी पिलाती थी चूस पिलाती थी एंडी सिवीर इंजेक्शन का नाम आप लोगों अभी तक सब ने सुन लिया होगा कि कितनी मुश्किल से मिल रहा है डॉक्टर ने वहां सजेस् कभी गिरा देता ना तो तुम कुछ नहीं कर पाती अभी हम लोग चुप चाप वहां से सर हट गए थोड़ी दिर बाद वहां पे मेरे हस्में को मैंने देखा कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था यूरीन पास किया था कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था सर छे घंटे पर वह सोय हुए थे सर मैंने जवर्दस्ती सब को बुलाया एक आदमी था जोती कुमार करके जोती कुमार सब लोग ध्यान से इसको कवर कीजिए जोती कुमार एक कंपाउंडर था वहां पे लोकल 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 हॉस्पिटल भागलपूर जोती कुमार कंपाउंडर है वहां इस इन के पास, उसने बोला, ठीक है, जरूर मदद करूँगा, यह कहके, और मैं अपने हस्बें से बात करने लगी, इशारे से ही वो बात कर रहे थे, मैं बोल रही थी, अचानले से मेरा दुपट्टा खीचाया बहुत जोर से, मैंने सोचा क्या हो रहे था, मैंने पीछे मू आख निकाल लूगा, क्या सोच के इसको देख रहे हैं, और मेरे हस्बेर उस इन बेट पर पर हुए देखते रहे हैं, कि मेरे वाईब का कोई दुपट्टा खीच रहा है, और जब मैंने उस आदमी को देखा ना तो वो मुस्कुरा रहा था, मैंने एसे दुपट्टा कोई सोविधा नहीं कुछ नहीं, मेरे हस्बेर की तब्याद उस दिन से बिगरी, जब रात के दो बजे में मेरी मधर के बगल वाले बेड़ पर एक अंकल मास को उनका हंट गया था, और उनकल चिला-चिला के नर्स को बुला रहे थे, और मेरी मम्मी चिला रही थी, जल्द कोई नहीं आया, और अंकल ने दम तोड़ दिया, ऐसे तीन-चार लोग उस दो-तीन दिन के अंदर दम तोड़े हैं, बिना केर के, बिना नर्स के आया है, सारी नर्स टेबल कुरसी लगा के सो जाती थी, कहती थी, भागल हो गए है, हम ही अब मढ़ जाएंगी, इस कोरोना क होस्पिटल, हम लोग अभी माया गंज आये, माया गंज की और हालत खराब, ICU में चार बेड़ था, मेरे हस्बेन के बगल वाले बेड़ पे, चार लोग, छे से साथ घंटे में, चार लोग खतम हुए, क्यों खतम हुए, वो नर्स को बुला रहे ते, सिस्टर आ जाओ, दिक अचानक से खराब होने लगी, पूरा ये सब ड्राई हो गया, एक लेयर हॉइट कलर का जम गया उनके ऊपर, बहुत ज़्यादा खराब हो गई, हम लोग को समझ में नहीं आ रहा था, कि हो क्या रहा था, अचानक से मेरे दिमाग में आना, डॉक्टर को कम से कम 5-6 बर मेरी इंचे आज, आर डॉक्टर क्या कह रहे हैं, यार रात में भी सोने नहीं दोगे, रात में भी सोने नहीं दोगे, जब हमने देखा जा के सर, तो लाईट आफ इमेजेन्सी के नाइट डॉक्टर का लाइट आफ औफ, और सब नीचे बिचा के मुवी देख रहे हैं और दर्वाजा तक नहीं खोला सर मेरे हस्बेन की ऐसी हालत हो कि जब मेरी दीदी बहुत जाके चिलाई तब एक डॉक्टर आये वहां से तो उन्होंने देखा क्या कि मास्क उन्होंने जिन होगे उसी दिन से उनके दिमाग में ओक्सीजन की खिलत का डर बैठ गया सफ since पर उस दिन इतना वो डर गये तो बोले नहीं आब हमको कहीं बाहर ले 지역 डिलुनां शर donor का कैने मैं कहीं भी जगह नहीं था हम पतना आए राजिश्वर हॉस्पिटल में सर पतना आए यहां पर इन्होंने कहा मेरे हस्पिन रोने लगे कि मेरी वाइप को भेज दो वह रही कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोगोंने नहीं अलाओ किया सर अग मैंने देखा एंबुलेंस से हम लोग भागलपूर से पटना आये थे राजिश्वर रास्ते में उनको तीन बार पौटी हुई थी सर उसी गं मैंने का सर वह बुला रहे हैं किसी को बाहर से तो एक डॉक्टर मुझे कहता है अरे छोड़िये ना वो छोड़ा तो ऐसे ही बॉख ला रहा है जब से आया है मैं मैं उसमें कुछ नहीं कर पाई पर उसके बाद उनका ऑक्सिनल लेवल जब 37 हो गया तब मेरे साथ मेरे अंदर भीजवाई है तब उन्होंने जबरदस्ती मुझे अंदर भेजा और 37 से 74 मैंने कर दिया 10 मिनट में में मेरे बाबू का मेरे बाबू का ऑक्सिजन लेवल में बढ़ा दिया उसके बाद इन लोगों ने मुझे बोला मैंने बोला सर अटेंडेंट अलाउड है सार एक अटेंडेंट बैठे हुए थे तो एक डॉक्टर ने मुझे बोला अटेंडेंट अलाउड नी रहेंगे तो कैसे काम चलेगा सब तो कोरोना से बिमार पर रहे हम लोग इतना देखे हम लोग क्या मरे खासते खासते सब को देखके बैठिये चुपचा पर देखिये 15 दिन त आल डोटी सब कुछ पिलाया सर इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फॉर्स्टे बोला था यह बचेगा नहीं वो डॉक्टर सर तीन चार दिन बाद कहता है टचुड क्या कर दिया अपने इनके साथ यह तो एकदम ठीक हो गए गजब का फाइड दिया आप दोनोंने मिल लेके मुझे क्या पता था कि मैं फाइडते रही हूं और यह लोग मेरे पाबू को खतम कर देंगे इतना ऐक्सीजन का किलत सर मेरा अब डड़ गया बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन सिलिंडर देखता था हो खत्म हो जबाबू को खत्म हो जबाब कि लिए औक्सीजन सप्लाइब रहता था बाद में पता चला यह लोग ब्लाक मार्केटिंग रहे हैं अंदर में ऑक्सीजन सिलिंडर का जो कम जो ऑस्पताल वाले हैं ना वो ऑक्सीजन सप्लाइब बंद कर देते थे ताकि बेचैन होके लोग खड़ी दें उन्हीं से हम भी मैंने भी खड़ीदा क्या करते हैं अ कि अ